दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews पे। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों लोकसभा चुनाव 2019 के नतीजे 23 मई को आने वाला है। मायावती के प्रधानमंत्री बनने की कितनी संभावनाएं हैं? जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2019 में बीएसपी सुप्रीमो मायावती साफ कर चुकी हैं कि अगर उनको प्रधानमंत्री बनने का मौका मिला तो वह उत्तर प्रदेश की अंबेडकर नगर सीट से चुनाव लड़ेंगी। हालांकि इस पद की एक और दावेदार पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री और टीएमसी सुप्रीमो ममता बनर्जी मायावती की इस महत्वाकांक्षा से ज्यादा खुश नहीं हो सकती है। खबर यह भी है कि पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी और बीएसपी सुप्रीमो मायावती और एसपी प्रमुख अखिलेश यादव वोट खत्म होने से पहले दिल्ली में मीटिंग होने से यह टाल सकते हैं। इस मीटिंग का नेतृत्व तो कांग्रेस द्वारा किया जाना है। सूत्रों का कहना है कि आंध्र प्रदेश के सीएम चंद्रबाबू नायडू बीते हफ्ते बंगाल गए थे और ममता बनर्जी से मुलाकात की थी, लेकिन जब उन्होंने मीटिंग के बारे में बात की तो ममता बनर्जी ने उनसे कहा कि जब तक 23 मई के नतीजे नहीं आ जाते तब तक मीटिंग की कोई आवश्यकता नहीं है। मायावती की तरफ से भी नकारात्मक जवाब मिला। पीएम पद की रेस में अगर मायावती और ममता बनर्जी की बात करें तो भले ममता बनर्जी ने गैर कांग्रेस और गैर राजनीतिक बीजेपी का नारा देकर के बाकी दलों को नेता बनने की कोशिश कर रही हो, लेकिन अब मायावती भी साधे पाव समीकरण को साधने में जुटी हुई है। जी हां दोस्तों, मायावती के लिए समर्थन भी बढ़ रहा है। बीएसपी ने विधानसभा चुनाव से पहले ही कर्नाटक में एचडी देवगौड़ा की पार्टी जनता दल सेक्युलर के साथ गठबंधन किया था और फायदा यह रहा कि उनके कोर वोटरों से जेडीएस का भरपूर साथ दिया। साथ ही साथ बीएसपी एक सीट निकल के कामयाब हो गई। कर्नाटक का सीएम बनते ही कुमारस्वामी की हालत बनने का वह पीएम पद के लिए मायावती का समर्थन करेंगे। इसके बाद हरियाणा के और कद्दावर नेता अभय चौटाला ने भी मायावती को समर्थन करने की बात कही है। अगर एनडीए यूपीए को बहुमत के आसपास सीटें नहीं मिलती हैं तो कांग्रेस अन्य दल जो यूपीए के साथ नहीं है उसको साथ लेकर के देश का पहला दलित पीएम बनाने के लिए मायावती को समर्थन दे सकती है। कांग्रेस के पास दलितों वोटरों का दिल जीतने का भी मौका मिल जाएगा। वैसे भी कांग्रेस के नेता ताल ठोक करके कहते हैं कि उनकी पार्टी ने ही सबसे पहले किसी दलित को कमान सौंपी थी। पहले दलित राष्ट्रपति के आर नारायणन बनाया, फिर पहले दलित महिला स्पीकर मीरा कुमार को बनाया, सुशील कुमार शिंदे देश के पहले दलित गृह मंत्री बने और कांग्रेस के कार्यकाल में ही देश का पहला दलित प्रधान न्यायाधीश जस्टिस के जी कृष्णन मिले। जी हां दोस्तों, मायावती के पास कम से कम 18 राज्यों का समर्थन भी है। उत्तर प्रदेश और कर्नाटक में उनके पास इतना वोट है जो किसी भी गठबंधन को सीधे फायदा पहुंचा सकता है। हालांकि बीएसपी की पहुंच अभी उत्तर पूर्वी राज्यों में नहीं हुई है, लेकिन मायावती पीएम की कुर्सी तक पहुंचने के लिए समीकरण ही नहीं अंकगणित भी बहुत तय करेगा। एनडीए अगर 240 के पास सिमट जाए और उत्तर प्रदेश में सपा और बसपा गठबंधन की 50 सीटें आती है तो हो सकता है कि यूपीए और अन्य दल मिलकर के एक मायावती अगुवाई वाले नई सरकार बना सकती है, लेकिन उस परिस्थिति में यूपीए को 100 और अन्य के पास 150 सीटें होनी चाहिए। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कांग्रेस सरकार बनाई गई है, लेकिन वह बीएसपी और अन्य दलों के समर्थन से ही सत्ता में टिकी हुई है। अगर हालत बनाने की बात कहें तो कांग्रेस मायावती का समर्थन नहीं करती तो बीएसपी सुप्रीमो इन दोनों को सरकारों के अस्थिरता को ज्यादा देर तक नहीं टिका पाती। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि क्या बीजेपी दे सकती है मायावती को समर्थन। जी हां दोस्तों, अगर 150 सीटों के आसपास सिमटती है और एनडीए को 200 सीटें आती हैं तो और यूपीए में सपा बसपा गठबंधन 50 सीटें जीतती है तो इस परिस्थिति में बीजेपी भी कांग्रेस को किसी भी कीमत से रोकने के लिए मायावती को पीएम पद का ऑफर दे सकती है। हालांकि ऐसी सरकार कितने दिन तक चलेगी इसका आकलन भी पुराने इतिहास के तय किया जा सकता है। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, अब बदल सकती है भारतीय सेना की वर्दी, मांगे गए सुझाव। जी हाँ दोस्तों, भारतीय सेना की वर्दी को बदलने की तैयारी हो रही है। सूत्रों की जानकारी के अनुसार भारतीय सेना के यूनिफॉर्म को और ज्यादा स्मार्ट बनाने के साथ साथ आरामदायक बनाने की कवायद चल रही है। सेना की वर्दी में क्या क्या बदलाव किए जा सकते हैं, इसको लेकर के सेना मुख्यालय के आर्मी कमांड और सैन्य अधिकारियों का सुझाव मांगा गया है। अंग्रेजी अखबार के मुताबिक मुख्यालयों की ओर से 11 निर्देशालयों को चिट्ठी भेज करके इस मुद्दे पर राय मांगी गई है। सूत्रों की माने तो सेना मुख्यालय के वरिष्ठ अधिकारियों ने इसकी बात को लेकर के चर्चा की है कि सेना की वर्दी को ज्यादा स्मार्ट और आरामदायक बनाना चाहिए। आया है यह सुझाव। जी हां दोस्तों, एक वरिष्ठ अधिकारी के मुताबिक यह सुझाव दिया गया है कि जिस तरीके से दूसरे देश की सेना की वर्दी के पैंट और शर्ट का रंग अलग होता है, उसी तरीके से यहां भी कर सकते हैं। एक सुझाव आया है कि जिस तरीके से अमेरिकी और ब्रिटेन की सेना की रैंक की जानकारी सीने पर लगी चिन्हों से होती है, कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा। जी हां दोस्तों, वर्दी में बदलाव को लेकर के एक सुझाव आया है कि चौड़ी बेल्ट को हटाया जा सकता है, इसमें से वर्दी और आरामदायक हो सकती है। वहीं कपड़ों की क्वालिटी के बारे में भी सुझाव दिया गया है। फिलहाल सेना में नौ तरीके के वर्दियां हैं, इसमें चार श्रेणियों में बांटा गया है। इसमें पहली श्रेणी है लड़ाई के समय वाली वर्दी, दूसरी वर्दी होती है किसी समारोह की और तीसरी वर्दी होती है शांति के समय की और जो चौथी होती है वो मेस यूनिफॉर्म। समारोह की वर्दी तीन दिन की होती है, जिसमें से हर वर्दी का अलग अलग नंबर होता है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, ममता बनर्जी फोटो विवाद, माफी मांगने की शर्त के बाद सुप्रीम कोर्ट ने दी priyanka शर्मा को जमानत। जी हां दोस्तों, ममता बनर्जी की विवादित तस्वीर इंटरनेट पर पोस्ट करने के मामले में भाजपा कार्यकर्ता priyanka शर्मा को सुप्रीम कोर्ट से सख्त जमानत दे दी है। सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें तुरंत रिहा करने का आदेश दिया है। इससे पहले गिरफ्तार भाजपा कार्यकर्ता priyanka शर्मा को जमानत याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि priyanka यदि माफी मांग सकती है तो उन्हें जमानत दी जा सकती है। जी हाँ दोस्तों, इस मामले पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने कहा है कि हम जमानत दे देंगे, लेकिन उन्हें priyanka शर्मा को माफी मांगनी होगी। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले priyanka शर्मा के वकील सुप्रीम कोर्ट में कहा है कि केवल एक पोस्ट की वजह से उसे जेल भेज दिया गया। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम जमानत दे देंगे, लेकिन priyanka शर्मा को माफी मांगनी होगी। जस्टिस संजीव खन्ना ने कहा है कि हमने भी तस्वीर देखी है, अगर ये कोई सामान्य व्यक्ति होता तो बात अलग होती, लेकिन चूंकि वो बीजेपी कार्यकर्ता है इसीलिए दूसरे पक्ष को आपत्ति हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि हम अभी मेरिट पर नहीं जा रहे हैं, लेकिन अभी केवल इतना कह सकते हैं कि चूंकि अभी चुनाव चल रहा है और आप एक पार्टी के सदस्य हैं, इसीलिए हम ऐसा कह रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, जस्टिस इंदिरा बनर्जी ने कहा है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के साथ कोई समझौता नहीं होगा, लेकिन किसी दूसरे की भावना को ठेस नहीं पहुंचाया जाना चाहिए। बहस के दौरान priyanka शर्मा के वकील बार-बार माफी मांगने की बात को टालते रहे हैं, जबकि सुप्रीम कोर्ट माफी मांगने की बात पर जोर दे रहा है। priyanka शर्मा के वकील ने कहा है कि यह फेसबुक का वायरल हुआ था, बहुत लोगों ने इसे शेयर भी किया था। इसके बाद माफी मांगने के शर्त के साथ priyanka शर्मा को सुप्रीम कोर्ट ने जमानत देने का आदेश दे दिया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, डूबते ईरान की आखिरी सहारा बनेगा भारत, अगले 24 घंटे होगा अहम। जी हां दोस्तों, यूए के प्रतिबंध के दबाव के बीच ईरान को अब आखिरी उम्मीद भारत से नजर आ रही है। यूएस में बढ़ते तनाव के बीच ईरान के विदेश मंत्री मोहम्मद जवाद जारिफ ने सुषमा स्वराज से मुलाकात की है। मुश्किलों की घड़ी में ईरान ने सबसे पहले भारत का रुख किया है। जी हां दोस्तों, जफीर का यह दौरा सबसे अहम हो रहा है जब अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान में तेल आयात को लेकर के भारत समेत छह देशों की दी गई सीमित छूट को खत्म करने का ऐलान किया है। यूएस की चेतावनी भरे अंदाज में कहा था कि अगर भारत ईरान से तेल आयात बंद नहीं करता है तो उसे भी यूएस प्रतिबंध का सामना करना पड़ सकता है। विदेश मंत्रालय के मुताबिक भारत और ईरान यूएस के प्रतिबंधों और उसके असर पर विचार करेंगे। जी हां दोस्तों, दोनों देश इस बैठक में इस मुद्दे पर समाधान निकालने की कोशिश करेंगे। जाफिर और सुषमा स्वराज चाबहार बंदरगाह में भविष्य की बातचीत करेंगे। ट्रंप प्रशासन ने भारत के आश्वासन दिया है कि वह चाबहार बंदरगाह को लेकर भी कोई छूट जारी करेगा। जी हां दोस्तों, सूत्रों का कहना है कि जाफिर ईरान के परमाणु कार्यक्रम जेसीपीओए के आंतरिक तौर पर बाहर होने पर भी सुषमा स्वराज को ब्रीफ करेंगे। जाफिर का भारत का यह दूसरा दौरा होगा। वह इसी साल जनवरी महीने में भारत आए थे और भारतीय नेतृत्व से मुलाकात भी की थी। ईरानी राजदूत अली चेगोनी ने पिछले सप्ताह कहा था कि भारत तेल के आयात पर अपने राष्ट्रीय हितों का अनुरूप फैसला करेगा। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, बुआ बबुआ मिलकर के जितने साल सीएम नहीं रहे उससे ज्यादा मैं गुजरात का सीएम रहा हूं। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश के बलिया में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रैली को संबोधित करते हुए विपक्ष पर जोरदार हमला किया। उन्होंने कहा है कि ये महामिलावटी लोग पूछ रहे हैं कि मोदी की जाति क्या है। मायावती और अखिलेश को आड़े हाथ लेते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि दोनों मिलकर के जितने साल मुख्यमंत्री नहीं रहे उससे कहीं ज्यादा मैं गुजरात का मुख्यमंत्री रहा हूं।
मैं कभी जाति का सहारा नहीं लिया। जी हाँ दोस्तों, रैली को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि विपक्षी दावा ये कर रहे हैं कि वो सरकार बनाएंगे, लेकिन जनता उससे पूछ रही है कि इसका नेता कौन होगा। स्वस्थ लोकतंत्र व्यवस्था में जनता को अंधेरे में क्यों रखा जा रहा है? जनता से लुका छुपी का खेल नहीं खेलना चाहिए। उन्होंने कहा है कि आज पूरे देश में गरीब माताओं बहनों का भरपूर समर्थन आपके इस सेवक को मिल रहा है। इसी समर्थन का परिणाम है कि महामिलावटी वाले सपा, बसपा या कांग्रेस हो, ये सारे एक ही काम में जुटे हुए हैं, मोदी को गाली देने में। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि इसकी गालियों का जवाब मोदी को नहीं देना पड़ेगा। पूरे हिंदुस्तान की जनता कमल के निशान पर वोट डाल करके इस गाली का जवाब जरूर देगी। मैं तो माताओं और बहनों के सम्मान और गरीबों की आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए खड़ा हूं। उन्होंने कहा है कि ये महामिलावटी लोग पूछ रहे हैं कि मोदी की जाति क्या है। बुआ बबुआ दोनों मिलकर के जितने साल तुम लोग मुख्यमंत्री नहीं रहे, उससे कहीं ज्यादा मैं गुजरात का मुख्यमंत्री रह चुका हूं। मैंने अकेले चुनाव लड़ा और लड़ाई लड़ी और मैं कभी जाति का सहारा नहीं लिया। जो दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि मैंने गरीबी, पिछड़ापन को भुगता है। जो दर्द आप सह रहे हो मैं खुद सहा हूं। मैं मेरा पिछड़ापन और मेरी गरीबी दूर करने के लिए नहीं बल्कि आपके लिए जिया हूं। इसीलिए मुझे विश्वास है कि इस परिस्थिति को दूर करने के लिए हम सफल जरूर होंगे। उन्होंने कहा है कि इस महामिलावटी लोगों ने कैसी राजनीति की है, सत्ता के नाम पर कैसे आपको धोखा दिया है। इन लोगों की जाति की राजनीति के नाम पर आपने और आपके रिश्तेदारों के लिए बंगले खड़े कर दिए।